नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने सरकारी नौकरी अलर्ट चैनल पर आज एक हम नई अपडेट लेकर आपके सामने आए हैं जी हाँ नबाड ग्रेड ए रिक्रूट्मेंट 2023 नबाड में रिक्रूट्मेंट निकला हुआ है 1.500 पोस्ट के लिए और सेलरी हो सकती है इसकी एक अलाग रुपे तक इस वीडियो में बने रहिए हम क्या स्लेबस है क्या एक्जाम पैटर्न है और क्या इसकी योगिता रहने वाली है इस फॉर्म को भरने के लिए हम इसमें सभी आपके डाउट्स यहाँ पर किलियर कर देंगे नबाड, National Bank for Agriculture and Rural Development जी हाँ इसमें डेटर्स पोस्ट निकली हुई है और ये जो पोस्ट निकली हुई है इसका फॉर्म की बात करें इंपोर्टन डेट्स की बात करें तो अप्लिकेसिस स्टार्ट हो चुका है 2.9.2023 से लास्ट डेट है 23.9.2023 फेस फर्स्ट की जो एक्ज आपडेट करते हैं वैसे हम अपडेट आपको कर देंगे तो चैनल के साथ बने रही है एप्लिकेशन फीस की बात कर लिजा है तो जनरल OBC EWS से 800 रुपे लिए जाएंगे SD, SD, Physical Handicap से 500 रुपे लिए जाएंगे फीस की पेमेंट आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थुरू आप कर सकते हैं एज लिमिट्स की बात करें तो एज लिमिट्स आप भी कैल्कुएट की जाएगी एक नो दो हजार तेईस, जी हाँ, मिनिममम एज 21 साल है और मैक्सिमम 30 साल है एज रिलक्षेशन आपको इनके रूल्स के अकोर्डिंग आपको मिल जाएगा अब यहाँ पे बात कर लेते हैं एज रिलक्षेशन की जो रूल्स आपको मैं बता रहा था इनके रूल्स है नबाट के हर ओर्गिनाज़ेशन के होते हैं रूल्स उसी के बिहाफ पे वो आपको रिलक्षेशन देते हैं बात करें तो तीन साल का OBC एप्लिकेंट को यहाँ पे एज में रिलक्षेशन मिल जाएगा और पांस साल का एज रेक्षेशन मिलेगा उन लोगों को जैसे की जो S.C.S.T. से बिलोंग करते हैं एक सर्विसमेन जिन्होंने एटलिस्ट फाइफ यर्स तक अपनी सर्विस दी है और Emergency Commissioned Officer, Short Service Commissioned Officers जिन्होंने Initial Period 5 Year का Complete किया है और उन लोगों को भी यहाँ पे 5 साल की छूट दी जाएगी Children, Family Members of Victims जिनके 1984 में जो दंगे हुए थे उन लोगों को भी यहाँ पे 5 साल की छूट दी जाएगी 10 साल की छूट, Person with Physical Handicap को General में 13 साल की छूट, OVC कटेगरी में अगर फिजिकल हैं और 15 साल की छूट यहाँ पे SC, ST जो की Physically Handicap है उनको यहाँ पे छूट मिल जाएगी यह जो पोस्ट है इसका नाम है Assistant Manager Grade A ग्रेड़ सो पोस्ट हैं यहाँ और बात कर लिजाए इसकी eligibility की तो बैसलर डिगरी आपकी related trade में होने चाहिए 60% के साथ जी हाँ अलग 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 वेकेंसी हैं जैसे की जनरल की बात करें हम जनरल जो वेकेंसी है उसमें और बैसलर डिगरी आपका मांगा है किसी भी सब्जेक्ट में 50% मार्क्स आपके aggregate होने चाहिए और SCST और PWBD के लिए 45% मार्क्स आपके होने चाहिए या फिर आपके post graduate में आपको minimum 50% मार्क्स आपने लिए हो वो होने चाहिए और SCST PWD के लिए 45% मार्क्स होने चाहिए आपने PhD करी है या Chartered Accountant, Cost Accountant, Company Secretary with Bachelor degree और 2 Year Full Time PG Diploma आपने किया हो management में तो भी आपको इसी के according 50% आपको चाहिए जनरल का डिगरी के लिए और SCST PWBD के लिए 45% आपके मार्क्स होने चाहिए अगली जो है post full processing की इसमें भी आपकी बैसलर डि के लिए मांगे गई है food processing में और food technology में 50% marks for general category SCST PWD के लिए 45% और post graduate आपकी food processing में हो या food technology में हो dairy science में फिर भी आपके 50% होने ही चाहिए general category के लिए और हमेशा की तरह ST ST PWBD के लिए 45% marks होने चाहिए geoinformatics जी हाँ ये एक नई वेकेंसी है इसमें भी वही मांगा गया है BE, BTEC, BST degree geoinformatics में 50% marks general category SCST PWBD के लिए 45% marks और आपने ME, MTECH, MSC degree geoinformatics में किया हो 50% marks के साथ और SCST PWD के लिए 45% marks होने चाहिए next vacancy information technology इसमें भी bachelor degree science में आपकी हो या computer technology में computer application में information technology में 50% marks आपके होने ही चाहिए SCST PWD के लिए 45% marks या फिर आपने post graduate किया हो computer science, computer technology, computer application, information technology with 50% marks जी हाँ और SCST PWBD के लिए 45% marks company secretary जी हाँ ये भी एक post है bachelor degree आपकी किसी भी discipline में हो with associate membership of institute of company secretaries of India जी हाँ इसके अंदर कर आपका एक course होना चाहिए the membership of ICSI must have obtained on or before 1-1-2020 इस date से पहले आपका eligibility पूरी होनी चाहिए अगली जो post है वो finance department में है BBA finance आपका हो banking में हो BMS finance या banking में 50% marks आपके होने ही चाहिए और SC, ST, PW, BD के लिए 45% marks और two year full time PG diploma आपने किया हो management finance में full time आपने MBA किया हो और bachelor of financial and investment analysis with 50% marks और general category and SC, ST, PW, BD के लिए वही 45% marks आपके होने चाहिए statistics की बात करें तो bachelor degree in statistics 50% marks आपके होने चाहिए PW, BD के लिए 45% marks आपके होने चाहिए post graduate आपने degree करी हो statistics में with a minimum of 50% marks and ST, ST, PW, BD 45% marks civil engineering की जो post है उसमें bachelor degree आपके civil engineering में होनी चाहिए किसे भी recognize universities है और यहाँ पर 60% marks मांगे गए हैं for general and OBC category SC, ST, PW, BD के लिए 55% marks आपके होने चाहिए या फिर आपने post graduate degree करी हो civil engineering में तो आपके 55% marks चल जाएंगे और SC, ST, PW, BD के लिए 50% marks चाहिए next, electrical engineering, bachelor degree in electrical engineering from American College University, 60% marks होने चाहिए general OBC category के लिए, PW, BD के लिए 55% marks होने चाहिए post graduate degree, आपकी आपने complete करी हो तो उसमें 15% marks और PW, BD के लिए 50% marks होने चाहिए forestry में भी यहाँ पे vacancy निकली हुई है, bachelor degree forestry में आपकी complete होनी चाहिए 60% marks से साथ, और reservation वालों के लिए 55% marks चल जाएंगे post graduate degree में 55% marks valid है और ST, PW, BD के लिए 50% marks यहाँ पर चल जाएंगे statistics में bachelor degree in statistics with 60% marks और general category SC, ST, PW, BD के लिए वही 55% marks या फिर आपने post graduate करा हो तो 55% marks भी चल जाएंगे और 50% marks PW, BD के लिए है अब यहाँ पर हम बात कर लें यहाँ पर एक table में आपके लिए लेकर आया हूँ जिसमें discipline लिखी हुई है और यहाँ पर कटेगरी लिखी हुई है UR, SC, ST, OBC, EWS और total vacancy यहाँ पर कितनी है पहली बात करें general की तो 31 general यह discipline है इसमें UR के लिए 31 post है SC के लिए 11 post है ST के लिए 9 post है OBC के लिए 18 है EWS के लिए 9 है Total 77 post है Computer technology में बात कर ली जाए UR में 16 SC में 6 ST में 1 OBC में 14 EWS में 3 और total यहाँ पर 40 post है Finance Department के बात कर ली जाए तो यहाँ पर UR में 3 post है SC में 4 ST में 1 OBC में 5 EWS में 2 और total यहाँ पर 15 post है Company secretary की बात कर ली जाए तो UR में 2 post है और OBC में केवाल 1 post है Total यहाँ पर 3 post है स्विल इंजिनरिंग की बात करें UR में 1 post है SC में 1 post है OBC में 1 post है Total यहाँ पर 3 post है Electrical Engineering की बात करें UR में 1 post है OBC में 1 post है EWSC में 1 post है टोल्ट तीन पोस्ट है यहां पर जो इनफ नहीं इन्फरमटिक में बात करें दोभी पोस्ट है और बात दोगेंसी है Statistics की बात करें तो UR में दो पोस्ट है और Total भी दो पोस्ट है Mass Communication या Media Specialist की बात करें कि यवल एक ही पोस्ट है और वो भी UR में Total in reserve category में 61 पोस्ट है SC में 22, SC में 12, OBC में 14 पोस्ट, PWS में 14 और Total यहां पे vacancy जैसे मैंने आपको बताया 1500 vacancy हैं यहां पे PWD के लिए यहां पे 7 पोस्ट का reservation है अब यहां पर बात करें पोस्ट नेम AM General में 77 पोस्ट, AM Geo में 2 पोस्ट, AM Food में 2, AM Mass Communication में 1, Civil Engineering में 3, Computer IT में 40 AM Electrical Engineering में 3, AM Company Secretary में 3, AM Forestry में 2, Statistics में 2, Environment Engineering में कोई भी पोस्ट नहीं है Finance में यहां पे 15 पोस्ट दी गई है Salary की बात कर ली जाए तो salary काफी अच्छी है जो भी candidate यहां पे select होंगे यह grade A की पोस्ट है 44,500 से 25 यहां पे दिया हुआ है, अलग-अलग bands दी हुए इसकी according मोटा मोटा salary आपकी एक लाग तक आज जाएगी जी हाँ, salary काफी attractive है तो form आप जरूब रहें और तैयारी में लग जाएए यहां पे बात करें compensation की तो compensation इसमें काफी मिलता है पहला compensation है local compensatory allowance यह allowance आपको मिलता है cost of living के लिए जहां भी आपका hometown है या जहां भी आपको duty की posting होगी house rent allowance तो आपको मिलेगा ही आपको पता ही है duyänner allowance भी आपको मिलता है ग्रेड allowance भी आपको मिलेगा family allowance भी आपको यहांपर मिलेगा और dispensary allowance भी आपको मिलेगा जो भी basic allowance किसी भी government department में मिलते हैं वो सभी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे with an attractive salary of 1 lakh interrogation period की बात करें तो दो साल का Тогда probation period मा drowned आद यहां दो साल का probation period πεॉ durum यहां पर compulsory है DO करियर ग्रोथ की बात करें तो बहुत ही ग्रोथ यहां पर इसमें कोई दो राए नहीं है Assistant Manager Manager Assistant General Manager डिप्टी जैड्रल Manager General Manager Chief General Manager Executive Director और director तक की पोस्त है यहाँ पर अब बात करने ऐखाम का क्या पैटर呢 है तो इक जाम का पैटर्ण आप देख लिजिए यहाँ पर पहला है टैस्टब रिजिनिंग बीस कोशन होंगे बीस मार्स का होगा इंगलिश में बाद करें से रिलेटेड आएंगे और 14 मार्स का होगा अग्रिकल्चर एंट रूरल डवलाप्मेंट विद इंफेसाइज और रूरल इंडिया इससे भी 40 कोश्चन आएंगे और 40 ही मार्स होने वाले टोटल 200 कोश्चन 200 मार्स 120 मिनट हिंद्य और इंग्लिश में आपको मिल जाएगा को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब जरूर करें कोई भी अगर सुझाव हों तो वो भी हमें बताएं शोट वीडियो के माद्यम से हम अपडेट देते रहते हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और बाकी लोगों को भी जोड़ें धन्यवाद